पटना का एक हाई फाई और नामी स्कूल, उस नामी स्कूल के एक क्लासरूम के अंदर गटर बना हुआ था। उस गटर को रात के तकरीबन तीन बजे खोला जाता है और उस गटर के अंदर से एक चार साल के मासूम की लाश बरामद की जाती है। इस लाश को लगभग उस गटर में डाले हुए लगभग लगभग बीस घंटे हो जाते हैं। अब ये पता लगाने की बारी थी कि लाश गटर के अंदर किसने छुपाई, क्योंकि परिवार का कहना था कि स्कूल वाले आठ हजार चार सौ रुपये फीस की डिमांड कर रहे थे और जिसे पूरा करने के लिए परिवार भरसक कोशिश कर रहा था। लेकिन स्कूल वालों ने धमकाया कि फीस अगर टाइम पे नहीं दिया तो अंजाम भुगतना पड़ेगा। अब कहीं स्कूल वालों ने मारकर इस गटर के अंदर बच्चे को छुपा दिया, इस बात की तो तस्दीक पुलिस ने कैसे पूरी की और क्या असल में स्कूल वालों ने सिर्फ महज पैसे के लिए एक बच्ची को मारकर गटर के अंदर डाला या कहानी के पीछे कोई और बड़ी वारदात छिपी है। दरअसल जो बच्चे की चार साल की बस, मासूम की बच्ची की माँ है, उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने बच्चे को भात और चीनी खिलाकर सुबह-सुबह भेजा था। बच्चे ने जब अपनी माँ से आखिरी बार उसकी बातचीत हो रही थी तो बच्चे ने कहा कि मम्मी आज आप मुझे स्कूल मत छोड़ने जाओ, मैं दादी के साथ स्कूल चले जाऊंगा। फिर दादी बच्चे को ले जाकर स्कूल बस के पास छोड़ती है और बच्चा फिर वहाँ से स्कूल चले जाता है। फिर स्कूल के अंदर क्या होता है कि एक बच्चा, चार साल का मासूम बच्चा जो कहते हैं कि पढ़ने में अच्छा था, पढ़ाई लिखाई उसकी अच्छी चल रही थी, लेकिन फिर क्या होता है कि दोपहर बारह बजे के बाद उसका कोई अता पता नहीं मिलता है। यहाँ तक कि उसका टिफिन बॉक्स खाली था, तो टिफिन उसने खाया कि नहीं खाया इस बात की भी जांच की जा रही है। और क्लासरूम से कुछ फुटेज गायब हैं। अब फुटेज कुछ ऐसे गायब हैं कि जो प्रोफेशनल है, जिस तरीके से हम मीडिया में काम करते हैं तो हमें पता है कि कहाँ पर कोई वीडियो गायब है, कहाँ पर किस वीडियो को जोड़ा गया है। परिवार को बाकायदा वीडियो दिखाया जाता है। परिवार पहले तो मान लेता है, लेकिन परिवार के शक होने के बावजूद भी वो कुछ कर नहीं पा रहा था। तो उस वीडियो के अंदर क्या वो दिक्कतें थी जिसे आज हम डिकोडिंग क्राइम में उजागर भी करेंगे और बताएंगे कि कैसे एक चार साल के मासूम की लाश उसी की क्लासरूम के गटर के अंदर छुपा कर रखी गई थी।
तो पटना के जिस स्कूल का नाम की बात हो रही है उसका नाम है टिनी टॉट एकेडमी। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये वही स्कूल है टिनी टॉट एकेडमी। इस वक्त इस स्कूल को पहचानना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि जो गुस्साए परिजन हैं, जो बच्चे के पिता हैं, जो बच्चे के परिवार वाले हैं, जो जानकार हैं और जो जिन्होंने जो बच्चे के साथ काफ़ी इमोशनली इस केस को जानने के बाद जुड़ गए हैं, वो सब इकट्ठा हो गए हैं और उन्होंने स्कूल को आग लगा दी, जिसकी वजह से जो पहले जिस तरह से दिखता था अब इसकी जो काया पलट हो चुकी है और बहुत ही बुरा दिख रहा है। अंदर बहुत सारी चीज़ें जला दी गई हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी जल गया है। साथ ही साथ जो प्रिंसिपल है यहाँ की, उनका नाम है वीणा झा। इस वक्त आप देख रहे हैं जो स्क्रीन पर उनका जो रूम है जहाँ पर वो बैठती थी, जो उनका प्रिंसिपल रूम है वो भी जल चुका है। तो दरअसल आयुष चार साल का बच्चा है, इसकी एक छोटी बहन भी है। ये टिनी टॉट एकेडमी में नर्सरी में पढ़ा करता था और रोज़ की तरह ये सत्रह माफ़ करिएगा, सोलह मई को गुरुवार का दिन था। उस दिन उसी सात, सुबह सुबह सात बजे ये उठा, इसकी माँ ने इसे तैयार किया। इसके बाद इसकी माँ जब इसे छोड़ने के लिए स्कूल की बस तक जाने लगी तो इसने बोला कि माँ आज मुझे दादी छोड़ने चली जाएंगी। और दादी ने जो बच्चा है, जो आयुष है, उसे बड़े आराम से स्कूल बस में बिठाया और उसके बाद स्कूल वो आ जाता है। स्कूल आ जाने के बाद गुरुवार के दिन ही पूरी जो बच्चा है वो अपनी पढ़ाई करता है, अपने दोस्तों के साथ, जो भी उसका नर्सरी में जैसी पढ़ाई कराई जाती है वो सारी पढ़ाई करता है बारह बजे तक। बारह बजे तक जो पढ़ाई करने के बाद फिर वो डेढ़ घंटा स्कूल में खेलता है, क्योंकि उसके बाद उसकी कोचिंग होती है। ये मैं आपको रोज़ का रूटीन बता रही हूँ आयुष का। सुबह सात बजे स्कूल जाता, बारह बजे तक उसकी क्लासेस चलती, वो पढ़ाई करता, बारह से डेढ़ बजे तक वो खेलता कूदता, दोस्तों के साथ लंच करता और उसके बाद डेढ़ से तीन बजे तक उसकी कोचिंग होती थी उसी स्कूल के अंदर, और फिर वो पढ़ाई करके वापस उसी स्कूल बस में बैठता तीन बजे और घर चला जाता। लेकिन गुरुवार के दिन ऐसा नहीं हुआ। जो बच्चा है वो स्कूल आया तो, लेकिन वापस नहीं लौटा। अब तीन बज जाते हैं, परिवार वाला, जो परिवार वाले लोग थे वो इंतज़ार कर रहे होते हैं कि अब तक आया नहीं, माँ इंतज़ार कर रही होती है, लेकिन वो कुछ देर और रुकते हैं कि ठीक है, हो सकता है स्कूल बस लेट हो गई हो। समय बच जाता है चार। चार बजे स्कूल की तरफ से कॉल किया जाता है पेरेंट्स को और कहा जाता है कि जो आपका बच्चा है वो कहीं मिल नहीं रहा, वो कहीं खो गया है, पूरे स्कूल में हमने ढूंढ लिया, हमें कहीं नहीं मिल रहा, क्या वो घर आ गया? अब जब इस तरीके से बातें पूछी जाती हैं, माँ परेशान हो जाती है, क्योंकि माँ है, उसका तो दिल ही वैसा है, बच्चे का नाम सुन के वैसे ही डर गई वो। पूरे घर में बताया जाता है, पिताजी भी वापस आते हैं काम से, बच्चे को ढूंढा जाता है, स्कूल जाया जाता है, स्कूल बस में पता किया जाता है तो जो ड्राइवर होता है वो बताता है कि आज जो आयुष है वो बस में बैठा ही नहीं। दोपहर में जब मुझे उसे लेकर घर आना था, जब मैं बच्चों को घर ला रहा था स्कूल से, तब आयुष उसमें बैठा ही नहीं और इसीलिए आपको फ़ोन करवाया गया क्योंकि आयुष कहीं भी स्कूल में नहीं मिला। अब इसके बाद जो पेरेंट्स हैं वो बहुत परेशान हो जाते हैं, उन लोग को एक तरीके से गुस्सा भी आता है स्कूल वालों पे, कैसी लापरवाही की इन लोगों ने, लेकिन हर तरीके से छानबीन करने के बाद बच्चा कहीं नहीं मिलता। अब ऐसे में जो प्रिंसिपल हैं वीणा झा, उनके ऑफिस तक पेरेंट्स पहुंचते हैं, वहाँ कहते हैं कि आप हमें सीसीटीवी दिखाइए, हमें उससे जांचना है। तो जो पहले प्रिंसिपल हैं वीणा झा और उनका जो बेटा है, जो संचालक है स्कूल का, धनराज झा, उम्र उसकी इक्कीस साल है, वो मना करते हैं, बहुत आनाकानी करते हैं, लेकिन जब दबाव बनाया जाता है तो एक वो फुटेज दिखाते हैं और फुटेज जिस तरीके से वो फुटेज दिखाते हैं उसमें से दस मिनट की फुटेज को वो सीसीटीवी की गायब करवा देते हैं, यानी कि वो फुटेज एडिटेड होती है और उसमें वो दिखाते हैं कि उनका बच्चा स्कूल में बैठा है, बीच का पोर्शन गायब कर देते हैं और फिर वो दिखा देते हैं किसी और रूम का, प्ले स्कूल प्ले रूम का दिखा दिया या किसी और रूम का सीसीटीवी फुटेज दिखा देते हैं। पेरेंट्स को इतना कुछ समझ नहीं आता, लेकिन फिर भी जो पिता थे जो आयुष के, उन्हें कुछ कुछ लगता है कि जो सीसीटीवी उन्हें दिखाया जा रहा है, जो फुटेज दिखाई जा रही है, उसमें कोई झोल है। अब पूरा मामला पुलिस तक पहुंचता है। जब ये पूरा केस पुलिस तक पहुंचता है, पुलिस भी छानबीन करती है, बच्चे को आस पड़ोस में देखा जाता है, स्कूल के पास जो जगह बनी है, जो पार्क है, वहाँ तक हर कहीं बच्चे को एक तरीके से उसकी तहकीकात की जाती है। लेकिन उसी स्कूल के क्लासरूम में, यानी जहाँ बच्चा पढ़ता था, अभी आप जो तस्वीर देख रहे हैं, जो एक एक खेलने का बच्चों का बना हुआ है, उसके अंदर एक गटर है, इस जगह पर कोई छानबीन नहीं होती। अब ऐसे में माँ दबाव बनाती हैं पुलिस वालों पर कि आप एक बार फिर से आप सीसीटीवी देखिए, हमें हमें शक हो रहा है, स्कूल वालों ने कुछ ज़रूर किया है। पुलिस वाले भी अब सीसीटीवी फुटेज मंगाते हैं, लेकिन पुलिस वाले यहाँ पर वो कहते हैं ना कि वो लोग लगातार जांच पड़ताल कर रहे हैं तो उन्हें आइडिया रहता है। अब वो जैसे ही सीसीटीवी फुटेज देखते हैं, उनका दिमाग चल जाता है। पुलिस वालों को फुटेज दिखाया जाता है प्ले रूम का, जिसमें देखते हैं कि जो आयुष है वो अपने जो उसके साथी हैं उनके साथ बैठकर पढ़ रहा है। फिर अचानक से बीच का पार्ट गायब है। जब बच्चे क्लास से बाहर निकलते हैं या क्लास के अंदर कोई आता है, तुरंत उसके बाद एक फुटेज आता है जिसमें जो दाई है, यानी जो काम करने वाली महिला है वहाँ पर, वो कमरे की सफाई कर रही है। अब पुलिस वालों को डाउट डाउट होता है, पुलिस वाले उनसे पूछते हैं तो जो प्रिंसिपल वीणा झा हैं और जो उनके बेटे हैं वो कुछ पुलिस को ठीक से नहीं बताते। अब पुलिस को जो डाउट था उनका एक तरीके से पक्का हो जाता है। वो उसी रूम में जाते हैं, उसी प्ले रूम में जहाँ पर बच्चा सीसीटीवी फुटेज में दिख रहा था, वहाँ हर तरीके से जांच पड़ताल करते हैं, लेकिन कुछ नहीं मिलता। तभी उनकी नज़र एक इस जगह पर पड़ती है जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। यहाँ पर बच्चों के खेलने के लिए एक छोटी सी जगह बनी हुई है और ये जो आप एक गटर जैसा देख रहे हैं, सेप्टिक टैंक, इसके ऊपर कुछ पन्नियाँ रखी होती हैं, प्लास्टिक के बैग रखे होते हैं, बोरे, जिसपे बच्चों को बिठाया जाता है खेलने के लिए। पुलिस उसको हटा देती है और नीचे देखती है गटर होता है। उस गटर को जैसे ही पुलिस खोलती है, पुलिस के भी हाथ पैर फूल जाते हैं, परिवार वालों के हाथ पैर फूल जाते हैं, सब के सब दंग रह जाते हैं, क्योंकि उसमें बच्चे की जो लाश थी, जो आयुष था चार साल का, उसकी लाश जो है तैर रही थी। और पूरे दिन, गुरुवार के पूरे दिन छानबीन हो जाती है, लेकिन शुक्रवार की और गुरुवार की जो दरमियानी रात होती है, करीब तीन बजे के आसपास गटर खोला जाता है, जब पुलिस को डाउट होता है और बच्चे की लाश मिलती है। अब बच्चे की लाश मिल जाने के बाद पुलिस के पास सबसे बड़ा ये सवाल था कि आखिर बच्चा यहाँ तक आया कैसे, क्या उसे किसी ने मार दिया, या फिर जो पेरेंट्स आरोप लगाते हैं कि हमने चौरासी सौ रुपये, आठ हज़ार चार सौ रुपये फीस नहीं जमा कराई, इस वजह से इन लोगों ने, जो प्रिंसिपल हैं वीणा झा और उनका जो बेटा है धनराज झा, उसने हमें धमकी दी थी कि अंजाम अच्छा नहीं होगा, तो इन्होंने हमारे बेटे को मार दिया। लेकिन ये सब हो जाने के बाद जब पुलिस तहकीकात करती है तो प्रिंसिपल और उसके बेटे का एक अलग ही चेहरा सामने आता है। पता चलता है कि जो बच्चे की लाश है वो इन दोनों ने ही उस गटर के अंदर डाली थी। अब लाश कैसे डाली, जो बच्चे की चचेरी बहन है बारह साल की, उसने क्या देखा, साथ ही साथ पुलिस ने अब इस पूरे मामले में क्या केस दर्ज किया है, आप ये भी जानिए।
देखिए, इस पूरे केस में जो बहन की गवाही थी वो सबसे ज़्यादा मजबूत बनकर सामने आई। दरअसल जो बहन है, बहन ने देखा कि उसके भाई को कमरे में लेके जाया जा रहा है। कब लेके जाया जा रहा है? दरअसल जिस तरीके से वर्णिता ने बताया कि सुबह सात बजे लोग निकलते थे, बारह बजे तक स्कूल चलता था, उसके बाद डेढ़ घंटे का ब्रेक, फिर डेढ़ घंटे के बाद उनकी उसी स्कूल में या कहीं अकेडमी में कोचिंग या ट्यूशन की पढ़ाई होती थी।
अब इस डेढ़ घंटे के दौरान, मतलब 12 से लेकर डेढ़ बजे के दौरान होता यूँ है कि जब जांच अच्छे तरीके से बैठाई गई, पता लगा कि ये खेलते खेलते नीचे गिर जाता है और उसके सर से बहुत ज़्यादा खून बहना शुरू हो जाता है। अब क्योंकि इन्होंने परिवार को धमकाया था कि पैसे को लेकर, तब प्रिंसिपल और उसके बेटे को डर लगा कि देखो भैया कहीं परिवार वाले हम पर दबाव ना बनाना शुरू कर दें और कहें कि हमने ही बच्चे को गिराकर चोट पहुंचाने की कोशिश की है। तो उस लाश को उठाते हैं या कहें बेहोश हालत में जो आ, ब, एक तरीके से बेहोशी की हालत में जो था तो उसे उठाते हैं, वो नीचे जितना भी फर्श पे खून था उसे साफ करते हैं और गटर के अंदर रख देते हैं।
एक तरीके से जिंदा था बच्चा।
अभी जब सारा जो वाक्य हो रहा था उस वक्त जो उसकी जो बहन थी वो सब चीज़ें देख रही थी। उसने कहा कि सर आप मुझे भाई को सौंप दो, मैं इसे घर लेके चले जाऊंगी। एक बार सुना, दो बार सुना, फिर बेटे ने कहा कि अगर तुमने ये जो अंदर हम जो काम कर रहे हैं अगर बाहर बताया तो तुम्हें भी इस गटर के अंदर डाल देंगे और तुम्हें भी कोई बचाने नहीं आएगा, इसलिए अपना मुंह बंद रखना। अब मासूम सी लड़की है, वो डर के मारे वो कुछ आगे बोल ही नहीं पाई अपने परिवार को। लेकिन परिवार ढूंढते रहता है और गटर के अंदर पूरा क्राइम स्पॉट साफ करने के बाद प्रिंसिपल और उसका बेटा अपने क्राइम को छुपाने के लिए वो भरसक कोशिश कर रहे थे। उनका मकसद ये भी था कि गंगा में इसे बच्चे को डाल देंगे ताकि बॉडी भी ना मिले। पहले खून साफ किया, गटर में लाश छुपाया और जब तक ये मामला ठंडा होता है इस लाश को निकालकर गंगा में बहाने का इनका आगे का प्लान था। अब जब प्रिंसिपल से पूछा गया कि भैया आप बताइए कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्हें लगा कि देखिए जाहिर सी बात है बच्चा बेहोश हो चुका था, तो हमें लगा कि शायद ये लोग हम पे डराए धमकाए, इसलिए हमने हटा दिया। फिर बात आई कि सीसीटीवी फुटेज में आपने ये सारी चीज़ें क्यों की, तो उन्हें लग रहा था कि जो उन्होंने सारा जो कुकर्म किया था ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड हो चुकी थी तीसरी आंख में। अगर वो तीसरी आंख को उस वक्त दिखा देते परिवार को तो उन पर ये मार पिटाई करते और इन्हें डराने धमकाने की कोशिश भी करते। खैर, लेकिन जब पुलिस की पैनी नज़रों ने इसे पकड़ा, उसके बाद परिवार तक ये बात पहुंची। परिवार अपने बेटे को लेकर रास्ते पर उन्होंने धरना प्रदर्शन किया और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से स्कूल का रवैया है ये बिल्कुल भी सही नहीं है। हम जब ये स्टोरी रिकॉर्ड कर रहे थे उससे पहले हम आपस में बात भी कर रहे थे कि देखिए एक बच्चा सुबह सात बजे स्कूल जाता है, बारह बजे उसका स्कूल ख़त्म हो जाता है, डेढ़ घंटे का ब्रेक होता है, फिर वो तीन बजे तक वो स्कूल में पढ़ाई करता है, फिर तीन बजे बस में बैठता है, साढ़े तीन पौने चार बजे तक वो घर आ जाता है। सात से लेकर चार बजे तक लगभग लगभग दस घंटे हो जाते हैं। एक चार साल का जो मासूम है उससे इतना ज़्यादा उसकी लाइफ एक हेक्टिक बना दी जाती है कि स्कूल लाइफ में ही उसकी पूरी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी, शुरुआती ज़िंदगी बीत जाती है खेलने कूदने की उम्र में। और यहाँ तक कि उनकी माताजी का भी कहना था कि खाने में उन्होंने पूछा भी था तो भात चीनी खाकर बच्चा निकला था, बाद में टिफ़िन पैक करवा दिया गया था। लेकिन यहाँ पर जो सबसे अचंभित करने वाली बात ये थी कि जिस तरीके से स्कूल वाले बार बार परिवार को बहला फुसला रहे थे कि देखिए भैया सीसीटीवी फुटेज में इतना ही है, आप जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं ऐसा कोई बात नहीं है, ये रहा सीसीटीवी फुटेज। लेकिन मैं जितने भी तमाम दर्शक हमें देख रहे हैं, मैं आपको एक चीज़ बार बार याद दिला दूं, आप कई लोग, कई बार ऐसा होता है कि कई बार लोगों को लगता है कि सामने जो पढ़ा लिखा कोई इंसान है, कोई इंग्लिश में बात कर लेता है, हम हिंदी में बात करते हैं, हम पढ़ाई लिखाई में थोड़े से कमज़ोर हैं, तो हम उन्हें सुपीरियर मानने लगते हैं। यहाँ पे भी सेम ऐसा ही केस था। प्रिंसिपल और जो उसका जो बेटा है वो बार बार ऊंची आवाज़ में बात करते, अच्छी अंग्रेजी बोलते थे, अच्छी मतलब उन्हें लगता था कि प्रिंसिपल मतलब स्कूल के कोई महान लोग होंगे, इसलिए पेरेंट्स ज़्यादा खुलकर उन्हें बोल नहीं पा रहे थे। लेकिन याद रखिए, चाहे कोई इंग्लिश बोले, चाहे कोई कितना भी होशियार हो, जो चीज़ गलत है आप उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, चाहे कोई भी आप, आपकी लैंग्वेज हो, कभी बैरियर नहीं बनता। स्कूल का प्रिंसिपल भी एक इंसान है, आप भी एक इंसान है, आप उनसे पूछिए कि ये फुटेज में क्या गड़बड़ है, उनसे साफ साफ मांगिए। अगर वो नहीं जवाब दे पाते, आनाकानी करते हैं, तो जाहिर सी बात है चोर की दाढ़ी में तिनका है। और जिस तरीके से इस पूरे केस में प्रिंसिपल और उसके बेटे ने भरसक कोशिश की, वो दोनों फिलहाल सलाखों के पीछे हैं। और पुलिस ने एक तो हत्या का मामला, क्योंकि जिस तरीके से जब वो जिंदा था, बेहोशी की हालत में था, और सबूत मिटाने के इल्ज़ाम में लाश को छुपाने के लिए और टाइम स्पॉट को जिस तरीके से उन्होंने साफ सफाई किया और आगे जो उनका प्लान था, प्लानिंग और प्लॉटिंग थी, उसके खिलाफ प्रिंसिपल और उसके बेटे के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। और दूसरा केस एक और दर्ज किया है। दरअसल जब बेटे को लेकर परिवार रोड रोड पर बैठा था तो स्कूल को जलाने की कोशिश की जाती है। अब स्कूल को जलाने वालों के लिए अज्ञात लोगों के खिलाफ भी केस दर्ज कर लिया जाता है। तो जो लोग पहले आओ में आ जाते हैं कि देखिए भैया स्कूल में तो बच्चे को रख दिया गया था, हम गुस्से में तो उन्होंने स्कूल जला दिया, तो उनके खिलाफ भी केस है। तो इस देश में कोई भी शख्स अपने हाथ में कानून लेकर या सोचे कि भाई मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो ये बिल्कुल भी गलत है। लेकिन मैं आखिर में बस हम यही कहेंगे कि आपसे कि देखिए, मामला कोई भी बड़ा हो छोटा हो, कोई भी आपसे बड़ा हो या पैसे में बड़ा हो, आपसे नॉलेज में बड़ा हो, अगर आप अपनी बात रख सकते हैं तो रखिए, जो चीज़ गलत है उसके खिलाफ आवाज़ उठाइए, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको लगता है वो अच्छी अंग्रेज़ी बोलता है, ये हिंदी क्षेत्र है, हिंदी भाषी बोलने वाले लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है। जो आप अगर हिंदी बोल सकते हैं, बाहरी लैंग्वेज एक अंग्रेजी कोई बोल देता है, आप डर के मारे सोचते हैं कि भैया वो तो बहुत पढ़ा लिखा, हम उनसे कैसे बोल पाएंगे। नहीं, अगर आप अपने तौर पर आपका मन साफ है, आप सही हैं, तो कहीं भी आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है।